कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, 2024 एंड 25 के अंदर सभी लोगों को मालूम है कि बिटकॉइन का हॉल्विंग होना है बहुत जल्द और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट हैं, नए नए प्रोजेक्ट हैं, काफ़ी टाइम से डिजाइन हो रहे हैं। 2022 के अंदर काफ़ी मेहनत किया है सभी प्रोजेक्ट ने डिजाइन करने के लिए, 2023 के अंदर मेहनत किया है और सभी के सभी प्रोजेक्ट आईसीओ आईडीओ के लिए 2024 एंड 25 के अंदर आएंगे। इसमें से 50-60% प्रोजेक्ट स्कैम भी होंगे, बट हमारे साथ स्कैम भी ना हो और हमें आईसीओ के अंदर पार्टिसिपेट करके अच्छा खासा प्रॉफिट मिले तो कौन से प्लेटफॉर्म का यूज़ करना चाहिए। आज अगेन एक प्लेटफॉर्म के बारे में हम बात करने वाले हैं जो कि ओनली आप आईसीओ एंड आईडीओ के अंदर भी फोकस करते हैं तो कंपेयर टू 2020 एंड 2021 के अंदर जो आईसीओ आईडीओ सेंट्रलाइज एक्सचेंज के अंदर आए थे और लोगों ने ज़बरदस्त प्रॉफिट बनाया था, उससे भी ज़्यादा प्रॉफिट बनाया जा सकता है। आप यहाँ पे क्रिप्टो रैंक की वेबसाइट के अंदर जितने भी डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म, जो कि अब हम डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म के अंदर ही पार्टिसिपेट करेंगे, टॉप नेम यहाँ पे मौजूद है। उनमें से एक प्लेटफॉर्म है FinceptorApp, जो कि इससे पहले भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, ये हमारा सेकंड वीडियो है। FinceptorApp एवरेज जितने भी प्रोजेक्ट आए हैं, मतलब कि सात जितने आइडियोज आए हैं, एवरेज इसका जो प्रॉफिट रहा है फाइव एक्स रहा है, मतलब कि फाइव एक्स एवरेज यहाँ पर जितने भी आइडियोज के लिए आए हैं प्रॉफिट दिया है। और ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो टेन एक्स जितना प्रॉफिट दिया है। मतलब मैं सिंपल समझाऊं, FinceptorApp के अंदर जो भी प्रोजेक्ट आईडीओ के लिए आता है उसके अंदर आप पार्टिसिपेट करते हैं और कुछ आपको एलोकेशन मिल जाता है, तो वो एलोकेशन डायरेक्टली आपका फाइव एक्स से टेन एक्स बन जाता है। मतलब कि मान लीजिए कि बीस डॉलर आपने इन्वेस्ट किया कोई आईसीओ के अंदर, वो फाइव एक्स हो जाता है, मतलब मतलब कि बीस डॉलर का डायरेक्टली सौ डॉलर और टेन एक्स हुआ तो टू हंड्रेड डॉलर। तो भी लालच नहीं करना है, बहुत लोवेस्ट यहाँ पर आपको अमाउंट से आईसीओ एंड आईडीओ के अंदर पार्टिसिपेट करना है। अब मैं FinceptorApp की बात करूंगा तो FinceptorApp के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं, इनमें से एक प्रोजेक्ट में अभी देख रहा था another one A N one, इसका जो अभी केप बना है, इंटेल केप बना है three hundred and twelve thousand dollar और यहाँ पर फंड्स इसने रेज किया है पाँच लाख पचास हजार डॉलर। यहाँ पर के अंदर FinceptorApp लॉन्च पैड के अंदर एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं जो कि एक अच्छा रिटर्न दे सकता है। प्रीवियस हमने बात की थी मेटा हॉर्स यूनिटी, जो कि कुछ लोगों ने पार्टिसिपेट किया होगा, पाँच एक्स तक ऊपर गया था और फिलहाल थ्री एक्स के आसपास इसका आर ओ आई चल रहा है, क्योंकि ये टोकन का जो प्राइस अभी चल रहा है जीरो पॉइंट फिफ्टीन डॉलर के आसपास और हमें जो आईसीओ के अंदर मिला था जीरो पॉइंट जीरो फाइव डॉलर के आसपास मिल गया था। और ये इसका हिस्ट्री है, आप चेकआउट कर सकते हैं। अब FinceptorApp के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए इसका लिंक वगैरह मैं आपको टेलीग्राम के अंदर और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, साथ ही साथ यही वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर मैं पिन कर दूंगा।
फिंक चैप्टर के अंदर जो आज का आईसीओ देखने वाले, जो कि जैसे आप क्लिक करेंगे डील के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर काफ़ी सारे आईसीओ चल रहे हैं। उसमें से मैंने एक चूज़ किया है अनदर वन, जो कि यहाँ पर मैक्सिमम इसका जो केप रखा गया है टू लाख डॉलर का यहाँ पर रखा गया है, और इसका जो प्राइस रहेगा 0.05 डॉलर पर ए एन वन टोकन आपको मिलेगा, 0.05 डॉलर इसके हिसाब से आपको टोकन मिलेगा। बट पार्टिसिपेट करने से पहले आपको क्या करना होगा, डायरेक्टली आपको एलोकेशन नहीं मिलने वाला है। अगर आपको लिस्ट होने से पहले टोकन चाहिए तो डायरेक्टली नहीं मिलेगा। कोई भी प्लेटफॉर्म के अंदर आप आओगे तो वो प्लेटफॉर्म का नेटिव टोकन आपको स्टेक करना पड़ेगा। मोस्ट ऑफ अभी सभी के सभी प्लेटफॉर्म के अंदर ऐसा चल रहा है। तो फिंक चैप्टर के अंदर इसका नेटिव टोकन है फिंक। फिंक आपको कुकोइन के अंदर मिल जाएगा, एमईएक्सी के अंदर मिल जाएगा और डायरेक्टली पैनकेक स्वैप की मदद से कुछ फिंक है आपको अक्लूमेंट करना पड़ेगा। अक्लूमेंट करने के बाद आपको ये फिंक को इसके ऊपर स्टेक करना पड़ेगा, जो कि इसके ऊपर जितना ज़्यादा स्टेकिंग करेंगे उतना बड़ा एलोकेशन मिलेगा जो नए प्रोजेक्ट आ रहे हैं, क्योंकि स्टेक तो करना पड़ेगा। लाइक हम बाइनेंस की बात करेंगे, बाइनेंस के अंदर लॉन्च पैड आते हैं तो उसके अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए आपको बीएनबी को स्टेक करना पड़ता है। तो उसी तरीके से फिंक चैप्टर का, फिंक चैप्टर डेक्स के अंदर अगर आईसीओ एंड आईडीओ आते हैं तो आपको यहाँ पर फिंक को लेना पड़ेगा और स्टेकिंग करना पड़ेगा। मिनिमम से आप ट्राई कर लेना, एक बार ट्राई करना, अगर अच्छा रहा तो आगे वही अमाउंट को और यहाँ पे आगे इन्वेस्ट करना, मतलब कुछ अमाउंट से स्टार्टिंग करना। आईसीओ एंड आईडीओ बहुत आएंगे, इसके वीडियो हम कंटिन्यूसली यहाँ पे डालने वाले हैं। अब डील के अंदर आएंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, एक बार आपको इसको आपको केवाईसी करना पड़ेगा। इसका केवाईसी करना पड़ेगा। जैसे केवाईसी के लिए बोलता है, वहाँ पे कोड भी मांगेगा, तो आपको हमारा कोड का यूज़ करना है, Hindicryptoschool. वो कोड का यूज़ करेंगे तो आपको एक अच्छा खासा एलोकेशन यहाँ पे मिल जाएगा। केवाईसी करने के बाद यहाँ पर आगे आप यहाँ पे पोर्टफोलियो के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका पोर्टफोलियो भी देखने को मिलेगा। जैसे डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डैशबोर्ड भी देखने को मिलेगा। ये डैशबोर्ड है, ठीक है, ये डैशबोर्ड है आपका। यहाँ पर जो अमाउंट है सभी चीज़ दिखेगी। यहाँ पर डैशबोर्ड के ऊपर आएंगे, पोर्टफोलियो एंड डैशबोर्ड के अंदर आएंगे तो यहाँ पर केवाईसी का ऑप्शन आएगा, जो कि मैं ऑलरेडी वेरीफाइड यहाँ पर दिखा रहा हूँ। केवाईसी इसके ऊपर आपको करना जरूरी है। जितने भी डेक्स है मोस्ट ऑफ अभी केवाईसी ले रहे तो आपको यहाँ पर केवाईसी करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको केवाईसी कंप्लीट करने के बाद आगे का जो स्टेप है स्टेकिंग, केवाईसी करने के बाद स्टेकिंग जो आपने फिंक लिया है यहाँ पर स्टेक कर सकते हैं, या तो फिक्सेबल स्टेकिंग कीजिए या तो लॉक स्टेकिंग कीजिएगा। लॉक के अंदर 90 दिन, 180 दिन, 360 डेज एंड 720 डेज के लिए आप स्टेकिंग यहाँ पर लॉक कर सकते हैं, फंड्स को लॉक कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप लॉक करेंगे उतना ज़्यादा एलोकेशन मिलने के चांसेज है। जो कि मैंने सौ डॉलर के फिंक लेके 720 डेज के लिए लॉक किया है तो मुझे फोर एक्स के हिसाब से यहाँ पर एलोकेशन मिल जाता है। एलोकेशन डायरेक्टली नहीं मिलता है। अब स्टेकिंग एंड केवाईसी करने के बाद डील्स के ऊपर क्लिक करना है। कोई भी प्रोजेक्ट मतलब कि हम अनदर वन की बात करें, इसके ऊपर क्लिक करना है और फिर आपको इसको पहले रजिस्टर करके रखना है, क्योंकि इस इवेंट को आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन यहाँ पर पीरियड दिया गया है 12 फरवरी से लेके 25 मार्च तक आपको रजिस्टर कर लेना है। रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन तब भी खुलेगा जब आप स्टेकिंग एंड केवाईसी को कंप्लीट कर लेते हैं।
उसके बाद गारंटेड एलोकेशन राउंड है 27 मार्च टू 28 मार्च, मतलब आपको नजर रखना पड़ेगा यहाँ पर आपको फंड जितना एलोकेशन मिलता है, मतलब आप 100 डॉलर के टोकन यहाँ पर स्टेक करते तो ज़्यादा एलोकेशन नहीं मिलेगा, 10-12 डॉलर के आसपास का एलोकेशन मिलेगा। मतलब आपको खरीदने का मौका 10 से 12 डॉलर का मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। जो कि मैं पहले से 100 यूएसडीटी यहाँ पर फिंक लेके स्टेक किया है, फिंक बढ़ गया और अभी मेरा जो वैल्यू बन रहा है 300 डॉलर बन रहा है, तो भी मुझे 20 से 30 डॉलर का ही यहाँ पर एलोकेशन मिलता है। बट फाइव एक्स मतलब डेढ़ सौ डॉलर के आसपास प्रॉफिट हो जाता है, तो वो प्रॉफिट मैं निकाल लेता हूँ और कुछ फंड्स रखता हूँ आगे के आईसीओज के लिए। बाकी यहाँ पर देखना वेस्टिंग जो पीरियड है मैं टेलीग्राम के अंदर आपको अपडेट करूंगा। गारंटेड एलोकेशन जो राउंड आएगा वहाँ पे आपको नजर रखना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन कर लेना। गारंटेड एलोकेशन जो राउंड आएगा तब आपको यहाँ पर फंड्स को स्पेंड कर देना है कि आपको कितना एलोकेशन मिलता है। एलोकेशन जितना भी मिलेगा 26 मार्च को यहाँ पर आपको मालूम पड़ जाएगा, ये पेज के ऊपर दिखना स्टार्ट हो जाएगा। और इन्वेस्ट का ऑप्शन है 27 मार्च 6 जो यहाँ पर यूटीसी का टाइमिंग है उसके हिसाब से यहाँ पर ओपन हो जाएगा। फिर आप इन्वेस्ट करके इसको छोड़ देना है, फिर वेस्टिंग का वेट करना है। जब वेस्टिंग आएगा तो डायरेक्टली आपको टोकन को क्लेम करना है और अनदर वन जहाँ पे लिस्ट होता है वहाँ जाके ओनली प्रॉफिट बुक करना है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो एंड अपडेट पसंद आया होगा। ऐसे भी कंटेंट हम बनाते हैं जो कि बेस्ट आईसीओ एंड आईडीओ हो। बाकी दोस्तों ध्यान रखना, बहुत सारे फेक आईसीओ आएंगे, आईडीओ आएंगे, बहुत ज़्यादा रिस्क बढ़ जाएगा। ये भी आईसीओ का ये फिंक चैप्टर कुकॉइन के अंदर लिस्टेड है, इसलिए थोड़ा सा हम ट्रस्ट करते हैं। बाकी मैक्सिमम यहाँ पर आपको आईसीओ एंड आईडीओ के अंदर नज़र रखना पड़ेगा। कोई कुछ भी बोल देता है बट आपको उसके ऊपर रिसर्च करना ज़रूरी है। और भी यहाँ पर आप थोड़ा इसका पढ़ना, सेल मैट्रिक्स यहाँ पर दिया गया है, टोकन मैट्रिक्स यहाँ पर देख लेना, जो कि आपका जितना भी फंड्स यहाँ पर आप स्पेंड कर रहे हैं, जितना एलोकेशन मिल रहा है, स्टार्टिंग में 25% टोकन ही अनलॉक होगा जब टोकन जनरेशन इवेंट आएगा, और बाद में 3 महीने तक धीरे धीरे आपको टोकन मिलता रहेगा। मतलब एक साथ यहाँ पे टोकन एक क्लेम नहीं हो पाएगा, स्टार्टिंग में 25% टोकन मिलेगा। मतलब मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपको थर्टी डॉलर का यहाँ पर आपको मिल जाता है, मैं एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, तीस डॉलर का आपको एलोकेशन मिलता है, ठीक है। टोकन का प्राइस है zero point zero five dollar, तो मान लीजिए आपको 600 टोकन मिल गए, ठीक है, 600 टोकन मिले। स्टार्टिंग में आपको 25% ही मिलेगा, मतलब 25% टोकन है अनलॉक होगा, मतलब कि आपको 150 टोकन है यहाँ पर अनलॉक होगा, मतलब डायरेक्टली आप क्लेम कर पाओगे। बाकी 3 महीने तक धीरे धीरे टोकन मिलेगा। और जो भी प्राइस मिल रहा है, मान लीजिए थ्री एक्स हुआ तो आप देख लेना जीरो पॉइंट फिफ्टीन डॉलर यहाँ पर लगाएंगे, थ्री एक्स हुआ तो बाईस डॉलर आपका पहले ही टाइम वापस मिल जाएगा। तीस डॉलर आपने स्पेंड किया, बाईस डॉलर वापस आ गया। तो इस हिसाब से इसके अंदर प्रॉफिट होता है। बाकी प्रैक्टिकल करके देखेंगे तो आइडिया आएगा। ज़्यादा ट्राई मत करना, पहले मिनिमम फंड से आप ट्राई करना ताकि आगे आपको थोड़ा एक्सपीरियंस हो। और यहाँ पर वही अमाउंट का यूज़ करना, क्योंकि आईसीओ है, अ, अभी तो हम देख रहे हैं कि अच्छे से चल रहा है। अ, 7 प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिए इसने, अ, सभी में एवरेज फोर एक्स फाइव एक्स जितना रिटर्न मिला है, मैक्सिमम टेन एक्स, बट आगे कभी लॉस भी हो सकता है, तो ध्यान देके करना।